जिस बाबा की वज़े से पीम बने मोदी उनी बाबा की पोल मोदी के लाड़ ले सांसद ने खोल दी बाबा रामदेव का बीजेपी सांसद ने कोला कच्चा चिठा यूपी से उत्तुरा खंडो दिल्ली तक मच गया अड़कव बाबा रामदेव को मोदी के सांसद में बताया फर्जी कई संगीन आरोपों पर उचल पड़े बाबा रामदे बड़ी आफ़त में फज गए पिये मोदी एक तरफ सत्ता दिलवाने वाले बाबा दूसरी तरफ पार्टी का सांसद साल 2012 से ये बीजेपी के साथ मिलकर कई लोगों ने कांग्रेस के खिलाफ माहौल बनाना शुरू किया था जिसको बुनाने का काम नरेंदर मोदी उस वक्त किया करते थे जिनका काम योग सिखाना था वो बीजेपी सरकार के प्रचारक बन रहे थे दावा कर रहे थे कि मोदी पियम बन गए तो काला वाला धन वापस आ जाएगा दावा कर रहे थे कि साहिब देश के भागे वे धाता बन गए तो पेटरोल डीजल के दान नीचे आ जाएगी लेकिन उसके बाद जो हाला देश के बने उस पर बाबा रामदेव अंदर ध्यान हो गए थे बाबा रामदेव को भरे मंच से मोदी के सांसन ने किया जली पताया बेवगूप बनाने का करते है धंदा हरित्वार में कई अजार एकड़ की जमीन पर बाबा रामदेव का सामराज जें और ये किसी से छिपा नहीं है कि किसका आशिरवाद है सब अडानी अंबानी मैट के हुए है उदर बाबा रामदेव को सरकारी आशिरवाद मिलता रहा और रामदेव बाबा से सबसे बड़े व्यापारी हो गए खेर अब इंके बनाई उतपातों का गड़बर जाला खोद बीजेपी के सांसन ने कोल दिया है जरूर होना चाहिए उदर का इंथ ajaम जरूर होना चाहिए तूद ही ऐग ऐग ऐसी चीज है ने जो गाव में मिल सकते हैं आपारी से मिल सकती हैं किसान हो और आप के खुरे भूद नाई हुआ तो बच्चा कैसे सुस्त्र होगा है का राम जोकर नकली भीखाई सुस्त्र होगा है ये कैसर गंज से बीजेपी के सांसत ब्रजबूशन स्रण सिंग है जिनोंने जब मुझ खोला तो मोदी जी की टेंचन बढ़ गई क्योंकि यही तो वो आशरवाद है जिसने बाबा को व्यापारी बना दिया था और व्यापार से आने वाली रकम ने बीजेपी का कल्यान किया लेकिन मोदी जी के सांसत ने पतंजनी के नाम पर दूद धई खाने वालों को अलट कर दिया है बता दिया ची बेवकूब बनाने का धंद भगवा के भेश में स्देश में जोरों पर चल रहा है जरूर हो और नहीं है, खूद का इंध्यान जरूर हो नहीं है खूद ही एक ऐसी चीज है जो गाव में मिल सकती है किसान हो और आपके घर खूद नाई वह है रामदेव के कारणामों की धज्या उड़ाने वाले बीजेपी सांतज ब्रजबूशन शरण सिंग ने बताया कि दूद धही नहीं पूत पेस्ट से लेकर तमाम सामानों के नाम पर कैसे जमकर लोगों को लूटा जा रहा है और ये सब किसके आशिर्वाद से हो रहा है किसी से छिपा हुआ नहीं है किसमे हिम्माद किसाहिब के करीबी बाबा के खिलाफ शिकायत दर्ज कर सके किसमे हिम्माद वो मोदी जी के लिए प्रचार करने वाले बाबा के खिलाफ कारवाई कर सके तो शिकायत का कोई मतलब ही नहीं मनता सोचिए ये तो बीजेपी के सांसद हैं जिन्होंने बाबारामदेव की परत खोल कर रख दी अगर यही काम किसी आम इनसान ने किया होता तो उसका क्या हश्र होता जब देश के एक बड़े पत्रकार ने इंटर्वियू में बाबारामदेव से व्यापारी बनने के बारे में पूछ लिया था तो पहले भड़क गए थे और उस इंटर्वियू के चन्दिनों बादी गोदी मीडिया से उन पत्रकार महोदे की रुखसती करा दी थे ऐसे में बाबारामदेव के कारनामों को बीजेपी के सांसद नहीं खोला है जिसने बीजेपी और मोदी की टेंचन वड़ा दिये पीजेपी सांसद ब्रजमूशन श्रण सिंग के इस खोलासे पर आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताएं और पेज को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें स्पेशल डैस दे कंटा